10.1 दक्षिण अमेरिका में उपनिवेशवाद और राष्ट्रवाद। नई धरती की खोज। भारत की खोज में कोलंबस नामक नाविक स्पेन से तीन जहाजों के साथ निकला और सन चौदह में अटलांटिक महासागर पार करके अमेरिका के निकट के द्वीप समूह पर पहुँचा। कोलंबस ने सोचा कि वह भारत पहुँच गया। उसने उन द्वीपों को इंडीज और वहाँ रहने वाले लोगों को इंडियन कहा। आज हम इन द्वीपों को वेस्ट इंडीज के नाम से जानते हैं। समय के साथ यह पता चला कि यह नया महाद्वीप है, भारत नहीं है। लेकिन फिर भी अमेरिका के मूल निवासियों को आज भी रेड इंडियन कहा जाता है। 10.1.1 दक्षिण अमेरिका पर कब्जा। कुछ वर्षों में यूरोपीय नाविकों ने पूरे अमेरिका महाद्वीप के तट की यात्राएँ कर डाली। इस महाद्वीप को अमेरिका नाम दिया गया। इस नई भूमि पर कब्जे की संभावना ने स्पेन के पेशेवर सेनापतियों को आकर्षित किया। ये पेशेवर सेनापति यश और धन कमाने के लिए अपनी सेना तैयार करके स्पेन के राजा से अमेरिका में उनकी ओर से नए क्षेत्र जीतने की अनुमति लेते थे। वे अमेरिका में अपने लिए ज़मीन के बड़े टुकड़े घेरना चाहते थे ताकि वहाँ खेती व पशुपालन किया जा सके। उन दिनों यूरोप में आबादी तेज़ी से बढ़ रही थी और ज़मीन की कमी थी। ऐसे में एक पूरा महाद्वीप बसने के लिए मिले तो क्या बात थी। अमेरिका का एक और आकर्षण था। उन दिनों यूरोप में सोना चांदी का अभाव था और यह अफवाह फैली कि अमेरिका में इनके बेशुमार भंडार और खाने हैं। योद्धा और सेनापति सोना चांदी लूटने की आशा में अमेरिका की ओर निकल पड़े। ज़मीन और सोना चांदी के अलावा इन योद्धाओं के लिए एक और प्रबल प्रेरणा थी। वे मानते थे कि वे अमेरिका के असभ्य लोगों के बीच ईसाई धर्म फैलाएँगे। रोमन कैथोलिक चर्च ने योद्धाओं के साथ कई विशेष पादरियों को भी अमेरिका भेजा ताकि वे वहाँ के लोगों का धर्मांतरण कर सकें। उस समय अमेरिका में दो महान साम्राज्य थे। एक था इंका साम्राज्य, जो इंडीज पर्वतमाला के दक्षिण में था। यह वर्तमान में पेरू एवं चिली देश के हिस्से में है। दूसरा राज्य था एजटेक, जो मैक्सिको में स्थित था। बाकी देशों से संपर्क नहीं होने के कारण वहाँ का तकनीकी विकास अलग था। वहाँ न लोहे का उपयोग होता था, न पहिए वाली गाड़ियाँ थी, न घोड़े, न गाय बैल, न तोप बंदूक। वे लोग हल चलाकर खेती नहीं करते थे और ज़्यादातर कुदाल से खेती करते थे और इससे विभिन्न तरह के अनाज जैसे मक्का और सब्ज़ियाँ जैसे मिर्ची, टमाटर, कद्दू, आलू इत्यादि उगाते थे।
लोग छोटे गाँव में रहते थे, जहाँ आमतौर पर सभी लोग एक दूसरे के रिश्तेदार होते थे। गाँव के लोगों को राजाओं व अभिजात लोगों के मांगने पर बेगार करनी पड़ती थी। वहाँ पुजारियों का काफ़ी महत्व था। वे सूरज आदि की पूजा करते थे और समय समय पर जानवर व मनुष्य की बलि चढ़ाते थे। कोर्टेस नामक सेनापति के साथ स्पेन से आए सैनिकों ने एजटेक साम्राज्य को सन 1519 में ध्वस्त कर अपने कब्जे में ले लिया। एजटेक राजा मैक्सिको के एक दुर्गम क्षेत्र के किले में रहता था। उसने कोर्टेस और उसके सैनिकों को बिना रोके यह सोचकर आने दिया कि ये लोग उससे शांतिपूर्वक मिलने व बातचीत करने आ रहे हैं। एजटेक के लोगों का विश्वास था कि उनके कुछ देवता पूर्वी समुद्र से आएँगे और वे यही मानते रहे कि स्पेन के लोग ही देवता हैं। इस सोच के कारण भी उन्होंने कोर्टेस को रोकने का प्रयास नहीं किया। राजा ने कोर्टेस का स्वागत किया, किंतु अचानक कोर्टेस ने राजा को उसके ही महल में बंदी बना लिया और भयंकर लूटपाट और मारकाट मचाई। स्पेनी लोगों के साथ आई चेचक जैसी महामारी भी अपना काम कर गई। एजटेक के सैनिक बीमारियों के कारण मारे गए या लड़ने की स्थिति में नहीं रहे। इस युद्ध में कोर्टेस की जीत के कई कारण रहे। स्पेनियों के हथियार, खासकर घोड़े, बंदूकें और तोपें एजटेक तीरों और भालों से ज़्यादा असरदार थे। एजटेक राज्य को स्पेन का एक प्रांत घोषित किया गया। ज़्यादातर नागरिकों को ज़बरदस्ती ईसाई धर्म में दीक्षित किया गया और उनसे बेगार करवाई जाने लगी। लगभग इसी कहानी को दक्षिण अमेरिका के इंका साम्राज्य की राजधानी में सन 1533 में पिजारो द्वारा दोहराया गया। पुर्तगाल के नाविक भी कोलंबस की तरह भटकते हुए ब्राज़ील के तट पर पहुँचे। लेकिन ब्राज़ील प्रदेश में कोई स्थानीय राज्य नहीं था, वहाँ केवल कई शिकारी कबीले रहते थे। पुर्तगालियों ने उस इलाके पर अपना कब्जा जमा लिया और स्पेनियों की ही तरह वहाँ अपने लोगों को बसाकर खेती करने का प्रयास किया।